आप लोग जाया है आप लोग जाया है हेलो एवरीवरी मैं संजे पुमारा हाजीर हूँ आप सब के सामने आपका अपना स्टेडी चैनल लेकर के स्टेडी टीपल एट देखिए बहुत स्टूडेंट्स की जो हैं कैसे हैं आप सभी कहते हैं कि डारेक्ट ही अपने कारिये पर नए आ जाएं पहले थोड़ा हाल चल पूछ लिया जाएं तो इसलिए जो है कैसे हैं आप सभी माइडिये स्टूडेंट्स और क्या कर रहे हैं आजकल जून की छुटिया चली हैं क्यों ना इस समय को खराब होने से बचाया जाएं अगर आपके पास कोई कारिये नहीं हैं खाली हैं तो वीडियो देखिए और ज यूज कर रहा हैं खर्चा है और बौर है खर्चा है खर्चा है खर्चा है जो इंक है और स्टेंड है यह खर्चा है यह लाइटिंग होगेरा है यह खर्चा है फिर मेरा बहुत मुल्य किमती समय भी लगा वह यह भी खर्चा है जब मैं इतना कुछ कर सकता हूं तो आपको क कि अपने स्टेडी पर फोकस करते हुए आगे बढ़ो समझदारी इसी में है किसी की सुनु शुनाई बातों में मत जाओ यूटूब को सब्सक्राइब मत करो यूटूब वाली पैसे कमाते हैं यह ऐसा होता है वह वैसा होता है इन चीजों पर मत जाओ किसी के नसीब में पैसा होगा तो उसको मिलकर रहेगा खोई नहीं रोक शकता तो यह आप ध्यान रखें कि स्टडी कीजिए में मकसद आपका स् कि स्टडी करोने का कोई पैसा डोड़े लिया जा रहा है आप बकवास चीजें ने मोटे ने करवटron बदली मोटे तो यूँ करवट बदली और मोटा चलता चलता कि गर गया और पतले ने जो हरे बहुत बड़ा पत्थर उठा लिया है यह तेक में इह दात निकाल कर हचने से अच्छा है कि आप अपनी स्टडी पर फोकस करें और आपकी स्टडी ही आपको जीवित रखेगी इस जमाने में तो देखते हैं हम पहला परसन हमारे जो है हिस्ट्री दिसमी कलास के हिस्ट्री के पहले दूसरे चेप्टर से मैं कुछ किरसन चाट करके लाया हूँ और स्टूडेंट्स जो हैं बहुत से ऐसे कमेंट आ रहे थे वो बोल रहे थे कि सर हमने पहला दूसरा चैप्टर रीड कर लिया है और आप भी जो है हमारी अच्छे से त्यारी करवा रहे हैं क्यों ना हमारा एक टेस्ट लेकर देखा जाए तो उन्होंने कहा कि सर एक टेस्ट वाली वीडियो डाल दीजिए ताकि हम उनका जवाब आपको भेजें और आप उनको चैक करके भतासके की हमारे कितने परसेंट मार्क आए हैं या कितने नंबर आए हैं तो देखिए ऐसा है बहुत ज़्यादा जब कमेंट आने लग जाते हैं तो वो वीडियो यूटूबर को बनाने हैं पड़ती है तो आपके जो यूटूबर हैं उनको ये वीडियो आज लेकर ही आना पड़ा पिछले एक अपते से इस वीडियो की डिवान चलिया रही थी तो कोसिच करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा किफिशन जो है इस वीडियो में कवर किये जासके तो धैरिये के साथ अपने किफिशन को अटेम्ट कीजिए और सभी अटेम्ट कीजिए सही हो या गलत हो उ आमें अपनी वीडियो स्टाट करते हैं पहला पर्सन है जैसे नमर फरिश्ट मिसर की सभ्यता का विकास कब हुआ था मिसर की सभ्यता का विकास कब हुआ था तो देखिए साथ 2028 में आठ इज़गशिभी किसे कहा जाता है नील नदी का वर्दान किसे कहा जाता है यह पूछा है इरान को मिस्र को इराक को या अफगानिस्तान को किसको नील नदी का वर्दान कहा जाता है next question है मिस्र में कितने राजवन्सों ने 3100 वर्स तक राज किया 41 41 51 41 101 मेंससं कितने राजबन सों ने 3100 Сейчас review मिष्र में क्योंसर लिए हॉरा प्राचीन मिष्र में निल नदी का देवता कौं ना पूछ लिया गया है तो कौन था बताएए होरस था, सीन था, नूत था या ओसिरिस था इन मेंसे कौन था जो प्राचिन मिस्र में नील नदी का देवता कहा गया कैस्ट नमबर फाइब है युनान में लोह यूग कब से कब तक रहा युनान में लोह यूग के विसे में पूछा है और ये कब से कब तक रहा तो देखिए बारा सो बीसी से आठ सो बीसी तक या आठ सो बीसी से पान सो बीसी तक पान सो बीसी से या दो सो बीसी तक और साथ सो बीसी से चार सो बीसी तक इन में से क्या अपका अंसर है उसको नोट करके रखिए और कमेंट में मुझे लिख वेजिए या फिर वाटसप पर मुझे मैसेज कर दीजिए तो अगे भी और नेक्स्ट भी किसिन आ रही हैं किस नमबर सिक्स देख लेते हैं किस नमबर सिक्स है हमारा बहुत ही बड़िया परसन है देखिए क्या कह रहा है मैसोपोटामिया में वनस्पती और किर्शी का देवता कौन था मैसोपोटामिया में वनस्पती और किर्शी का देवता कौन था तो देखिए अनू था या की था तमूज था या नरगल था इन मे इसे कौन सा देवता था जो वनस्पती और किर्शी का देवता माना गया है नेक्स्ट केस्ट है इस्टोरिका गरंद किस ने लिखा था इस्टोरिका गरंद के विशेवे पूछा है और ये गरंद किस ने लिखा था ये आपको बताना है अरस्तू ने लिखा था या हैरोडोट है किस नम्बर 8 है रोमन सब्हुता में यूद का देवता कौन था रोमन सभूँता में यूद का देवता पूछा है कौन था वैस्टा था जुपीटर था या मार्When फिर अपऑ हॉवेस्टा जुपीटर मौर्श या अपॉलों ने इसे कौन लगता है आपको कि यूद का देवता हो सकता है और वो भी कहां पर रॉम में नेक्स्ट क्योशन देख लेते हैं क्योशन नमबर नाइन है क्योशन नमबर नाइन है देखिए बड़ा ही अच्छे क्योशन है क्या पूछ रहा है रॉम का पर्थम समराथ कौन था पूछ रहा है रॉम का पर्थम समराथ कौन था तो ये आपको बताना है निसी रॉमूलस आगश्टस या सारगन दिवित्य इन में से कौन सा अंसर है ये आपको देखना है question number 10 है युनान में समुंदर का देवता कौन था युनान में पूछा है समुंदर का देवता कौन था ये पूछ रहा है Mars, Apollo, GS या Poseidon Mars, Apollo, GS या Poseidon इनमें से क्या आपका अंसर है या आपको बताना है question number 11 है सिकंदर ने मकदूनिया के लिए किसका वर्द किया बड़ा ही interesting question है वही बहुत ही बड़ी है person है क्या कह रहा है सिकंदर ने मकदूनिया के लिए मकदूनिया के लिए किसका वर्द किया तो सिकंदर ने मकदुनिया का राजवन से प्राप्त करने के लिए किसी का वद किया था और वो इन में से एक है बताईए अपने बेटे का, अपने दादा का, अपने चाचा का या अपने पिता का इन में से किसका वद उसने किया और राज सिंहासन प्राप्त किया किश्चन नमबर ट्वेल्ल है indian passa workshop इनकर क्या नाम त्वलिप रॉम्यलेस या कोई नहीं में से आपको एक जवाब है। किसन नमबर है थार्टिन कन्फियोसियस कहां के दाशनिक थे कन्फियोसियस के में पूछा है और यह कह रहा है कि कन्फियोसियस कहां के दाशनिक थे यह फिलोसिफर थे यह दाशनिक थे और कहां के थे यह आपको बताना है तो देखिए रॉम के युनान के चीन के या भारत के रॉम के थे या युनान के थे या चीन के थे या भारत के थे कहां के दासनिक थे ये आपको बताना है next question देख लेते हैं, question number 14, question number 14 में क्या पोच रहा है, देख लेते हैं, question number 14 है, आपके सामने, आपके mobile screen के सामने, देखिए, इधर क्या देखिए, आपके mobile में देखिए, तो देखिए, मिस्तर के सासक किसे अपना इष्ट मानते थे, मिस्तर के सासक जो है, राजा जो थे, वो किसे अपना इष्ट मानते थे, इष्ट का मतलब है, वो अपना कुल देवता किसको मानते थे, तो देखिए, चंदरमा को, इंदर को, सूरिय को, या वायू को, इन में से एक अंसर है, व इसको क्या कहा जाता था तो देखे फू, वांग, हीन या सेंग इन मेंसे एक अंसर है वो आपको सर्च करना है क्योशन नमर 60 है असूर नामक नगर का संबंद किस सभेता से है पूछ रहा है माया से सुमेरिया से बेविलोन से या असीरिया से इन में से एक सभेता से किसका समद्द है असूर नामक नगर का ठीक है तो ये आपको सर्च करना है क्यूशन नमर 77 है मैसो पोटामिया सभेता के में नरंगल किसका देयता था तो पूछ गया है मैसोपोटामिया सभेता में नरगल नरगल किसका देवता था अकास का वनस्पती का चंदरमा का या पलेग का इन में से एक अंसर आपको सर्च करना है वो अकास का देवता था या वनस्पती का देवता था या चंदरमा का देवता था या फिर पलेग का देवता था किसका देवता था ये आपको बताना है आईए क्योशन नमर 18 देख लिए हमारा क्योशन नमर 18 बड़ा ही लादजवाब है क्योशन नमर 18 है 18 क्या कहता है कि हड़पा की खोज किस ने की थी इसके अप्सटन है रखाल दास ने देयाराम साहनी ने होमर ने या फिर हैरो डियोटर शने तो देखिए रखावदास ने की थी या दियाराम सहनी ने की थी ओमर ने की थी या घरोडोटस ने की थी किस ने हडपा सब्वेता की फोच की थी पूछा गया है तो इन मेंसे क्या नाम था सिंदू सब्वेता का दूसरा नाम पूछा गया है तो इन मेंसे क्या नाम था सिंदू सब्वेता का दूसरा रोमुलस, हिकेटेस, हडपा या असीरिया इन मेंसे कौन सा नाम था सिंदू सब्वेता का जो दूसरा नाम रहा है और क् महराश्ट्र में है और करनाटक में रिया गुजरात में है किस राज़े में है लोक्थन बंद्रगा सेन नमने है है weैं यू Wi-深os का मतलब है अ संज तदि सजे को सर्माश टदी क इस समझे सर्माश टेडी टीकुलेट जी नहीं एस एस का मतलब है सर्श्वती सिंदू सभिता सर्श्वती सिंदू सभिता सर्श्वती सिंदू सभिता हम इसको सर्श्वती सिंदू सिविलाइजेशन तो सर्श्वती सिंदू सभिता की शड़कों की लंबाई कितनी थी तो इन में से आपको बताना है क्या उप्षन है 9.3 मीटर 3.15 मीटर 9.15 मीटर या 9.3.9 मीटर इन में से कौन सा उप्षन है जो आपको लग रहा है कि इसका अंसर होना चाहिए उसको आप नोट कीजिए और सर सरश्वति सिद्व सब्व Anything को घाता टो इससदो 2020 स्वयटारोंग द्यूंति-यू किलोमीटर 1.5.30-100.00-7.000 मीटर इन में सेenser हो कि ये आपको देखना है कि बहुत इस बड़ blue परिशन है question number 23 है क्या कहता है 23 number question SS सभ्यता का पतन कब हुआ SS सभ्यता का पतन पूछा है पतन का मतलब है अंत कब हुआ तो यह पूछ रहा है 1000 BC में 1500 BC में या 1300 BC में या 800 BC में 800 BC में तो यह option है आपके सामने और इन में से आपको जो है right answer जो भी है वो लिप करके रखना है next question देग लेते हैं next question है next question है हमारा 24 number question क्या कहता है देख लीजिए 24 number question क्या जाता में espresso ka अनुपात कितना था हीटो का ANUGS पूछ रहा है कितना था सम्स्राइब सब्सक्राइब एक जिसका में इसी इस नॉब इसे इननी संट्र मुरती बनता है शा देखना है तूटे-फूटे अवस्था में मिली थी, कहां से मिली थी, लोथल से मिली थी, मोहन जोद्डो से मिली थी, बनावली से मिली थी, या राठी गड़ी से मिली थी, कहां से मिली थी, ये आपको बताना है. Question number 26 है धातु से बनी नर्तकी की मुर्ती कहां से प्राप्त हुई थी धातु से बनी नर्तकी की मुर्ती एक प्राप्त हुई थी और ये बताना है इन चार उप्षन में से कहां से वो मुर्ती प्राप्त हुई थी ओप्शन है ओप्शन है नमबर वन यानिकि ए ओप्शन है मोहन जोद्डो हरपा सी भेडाना और दी तिगडाना तो इन में से कौन सा अंसर हो सकता है यह आपको देखना है केशन नमबर 27 है बड़ा यह अच्छा केशन है देखिए क्या पूछ रहा है सरस्वती सिंदू सब्विता से मिली मोहरों का आकार कैसा था जो मोहर मिली थी खुदाई में सरस्वती सिंदू सब्विता से संबंदी थे उन मोहरों का आकार कैसा था यह पूछ रहा है ओप्शन तो गोलाकार और विर्थाकार तो एक ही होते हैं चकोर जी यह आपको देखना है और आयताकार है यह भी आपको देखना है तो अगला नेक्स्ट क्वेस्टन देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेस्टन क्या है बहुत ही पर्षन जो है बड़िया लेकर के आया हूँ मैं बहुत ही बड़िया पर्षनों के सिर्म में लेकर के आया हूँ तो क्या इस कफल मुझे नहीं दोगे आप تو समझते ही हो मुझे क्या चाहिए आप मुझे सब्वेता के साधन क्या थे यानि कि सरस्वती सिंदु सब्वेता के यातायात के साधन पूछ रहा है वह साधन क्या थे पूछ रहा है सरस्वती सिंदु सब्वेता के यातायात के साधन क्या थे सर्ष्वती सिंदु सब्वेता ऐसे सब्वेता के यातायात के साधन पूछ रह आपको next question है किसने कहा ऐसे सब्विता गंत अंतरात्मक थी यह वात किसने कहा था या किसने कही थी कि जो सरस्वति सिंदु सब्विता है वह है एक democratic पदती से जी रहे थे या democratic याने कि गंत अंतरात्मक वो थी तो देखिए नमबर ए है होमर ने यस बी है हंटर ने सी है हेरोडोटस ने और फॉर ऑप्शन है इन्हीं आपके लिए तो और ब्याशान काम हो गया है और इन में से तीन में से ही आपको राइट अंसर को चूज़ करना है देखिए नेक्ट क्यूशन है क्योशन नमबर 30 है कितने काल करमों में बाटा गया है सर्श्वती सिंधू सभेता को कितने काल कर्मों में बाटा गया है यह पूछ रहा है तो ए ऑप्शन है दो बी ऑप्शन है तीन C option है 4 और D option है 5 तो देखिए A 2 और B 3 C 4 और D 5 next question देख लेते हैं हमारा question number 31 है पत्थर की दराती कहां से मिली थी पत्थर की एक दराती मिली थी जिससे पौधे या घासफूस को काटा जाता है तो वो दराती कहां से मिली थी नमबर A है मेहरगड़ से B है बनावली से C है राखी गड़ी से इसमें भी 4th option नहीं है तो आपके लिए और भी काम असान हो गया और ये सारे question के answer जो है आप write करके लिखिए ताकि आप जल्दी से उनको type करके कम समय में ही मेरे पास बेज़ दें और सबसे पहले देखते हैं कोन आता है तो देखें next question है question number 22 है question number 32 क्या कह रहा है कि मौमन जोद्रों से प्राप्त मौमर पर किसका चित्र था मौमन जोद्रों से जो मौरे प्राप्त हुई थी उन पर किसके चित्र थे तो पूछ रहे ये तो इसके option है A option है बैल का, B option है योग पुरूस का और C option है कुट्ता का तो इन वे से आपको बताना है किसके चित्र उन महर पर मौजुद थे Question number 33 है क्या कह रहा है मौहन जोद्रों पूरा स्थल कब खोजा गया था मौहन जोद्रों पूरा स्थल के विशे में पूछा है ये कब खोजा गया था तो देख लेते हैं कब खोजा गया था A option है 1921 में, B option है 1922 में, C option है 1923 में और D option है 1920 में इन चार में से कौन सा एयर है जब जो है इस सब्वेता को खोजा गया था मोहन जोडो नगर को खोजा गया था तो आपको बताना है और क्यूशन नमबर 34 है SSS यानि कि सरस्वती सिंदू सब्यता से समंदित जुते हुए खेत कहां से मिले थे जुते हुए खेत यानि कि खेती के लिए तियार की गई जमीन कहां से मिली थी तो देखें नमबर A है काली बंगा से और नमबर B है राकी गड़ी से और नमबर C है मेहरगर से और नमबर D है बनावली से कहां से ये खेत पराप्त हुए थे या आपको देखना है ठीक है, नेक्स्ट क्षिशन नम्बर 35 है, हल का नमूना कहां से मिला था, या हल का नमूना कहां से मिला है, या आपको बताना है, बनावली से, राकिगडी से, या मेहरगड से, इन तीन में से मिला है, फॉर्थ आप्षन नहीं दिया गया है, नेक्स्ट क्षिशन देख लेते ह कहां से मिली थी यह मिली है नाओ के चित्रवाली मोहर मिली है और यह कहां से मिली है पूछ रहा है option A है मोहन जोड़ो से B है मित्ताथल से मित्ताथल से और C है काली बंगा से कहां से जो है नाओ के चित्रवाली मोहरे मिली हैं तो यह आपको बताना है question no 37 है मिट्टी के नाओ का खिलोना कहां से मिला है मिट्टी के खिलोने बने हुए है नाओ के और वो कहां से मिले हैं यह आपको बताना है आपसंस आर नमबर A है काली बंगर नमबर B है कलोथल नमबर C है बनावली और नमबर D है मिताथल तो देखिए चार ओप्षन दे रखें इन में से आपको सही अंसर चूज़ करना है Quesion number हमारा है next क्या है? 38 है और SS सब्वेता यानि कि सर्ष्वती सिंदू सब्वेता के व्यापारिक संबंद किस से थे? सर्ष्वती सिंदू सब्वेता के व्यापारिक संबंद पूछ रहा है किस से थे? Option है माया सब्वेता से, मैसोपोटामिया से या फिर सुमेरिया से? इन में से किस के साथ जो है सर्ष्वती सिंदू सब्वेता के व्यापारिक संबंद थे? question number 39 है बहुत बढ़िया question है देखे क्या कह रहा है सरस्वती सिंदु सब्विता के लोग किस की पूजा करते थे सरस्वती सिंदु सब्विता के लोग किस को पूजते थे ये पूछ रहा है तो option A है सूर्ये, B है चंद्रवा, C है माता, या D है पसुपती इन मेंसे आपको बताना है क्या इसका अंसर हो सकता है और question number 40 है इस वीडियो का last question है और आपके test series का आखरी question है इसमें पूछ रहा है सरस्वती सिंदु सब्विता के लोग किस देवता को पूजते थे इन चारों मेंसे आप उसको सर्च करके लिए विष्णों को ब्रह्मा को या शिव को या सूर्ये को इन चारों मेंसे किस को जो सर्ष्वती सिंदु सब्विता के लोग पूजते थे तो देखिए ये बहुत ही बड़िया परस्टन मैं लेकर के आया हूँ छाट करके लेकर आया हूँ और जो दोनों चैप्टर हैं उनके मिक्सिंग है और दूसरे चैप्टर से अभी और किस जनाने बाकी हैं वो नेक्स्ट वीडियो में आ जाएंगे और जो भी तिवर गती स असुआ प्रफइक फश्राइब कर से ज्यादा से ज्याहँ ब्लसट करेगा उसका नाम जो है मेरी आने वाली अगली वीडियो में जो है अनॉंस किये जाएंगे तो अपना नाम सबसे पहले लेकर के आए और अपने दिमाग का अपने दिमाग का प्रूफ दीजिए कि आप म आप इनका जवाब मुझे वर्षब नमबर पर भी वर्षब कर सकते हैं मेरा वर्षब नमबर है 931583088 तो इसी के साथ ही मैं आपसे वादा करता हूँ कि और भी बड़िया बड़िया वीडियो ले तरके आता रहूँगा तो दीजिये मुझे इजाज़त नमस्कार जैहिंद वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद